आज की डेट में Aadhar card में date of birth को अपडेट करने को लेकर के बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। उसके पीछे रीजन यह है कि आधार में date of birth updation के लिए जब आप जाते हैं तो आपको पता चलता है कि उसमें लिमिट लग चुकी है, आप अपने Aadhar card में date of birth को अपडेट नहीं कर पा रहे हो। तो Aadhar card में date of birth limit cross की जो प्रॉब्लम है, एक आधार ऐसा ही मेरे पास में आया था जो कि एक दिन पहले इसकी जो date of birth थी वो गलत थी और इसको महज एक दिन के अंदर ही हमने इसको सही कराया है। यहाँ पर इनकी जो date of birth है, कई बार इन्होंने अपडेशन के लिए ट्राई किया, लेकिन कि इनकी जो एप्लीकेशन है वो हर बार रिजेक्ट हो रही थी, ये जो है उसको करेक्ट नहीं कर पा रहे थे। तो ऐसा हमने कौन सा सोल्यूशन निकाला जिसमें कि इनके Aadhar card में महज एक दिनों के अंदर ही इनकी जो date of birth है वो सही हो गई है। वही प्रैक्टिकल आपको सोल्यूशन मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है U I D A I dot G O V dot in पे आ जाना है। अब यहाँ पर आने के बाद में आप सभी को अपने Aadhar card में ऑनलाइन चेंजेस करने के लिए इस पोर्टल पर नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आप सभी को ऑप्शन मिल जाएगा अपडेट आधार के सेक्शन में update demographic data and check status का। तो हमें इसी ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक लॉगिन पेज आएगा, आधार नंबर फिल करेंगे, इसके बाद में कैप्चा कोड जो दिखाया गया सेम फिल करने के बाद में हम सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब हमारे फोन पर एक ओटीपी आएगा, इसको वेरीफाई करने के लिए वो ओटीपी यहाँ पर हमें फिल कर देना है। Then हमें यहाँ पर लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर देखोगे कि हम डैशबोर्ड पर आ चुके हैं। हमारा जो Aadhar card है यहाँ पर शो हो रहा है, जिसमें कि आप देखोगे कि अभी जो है इस Aadhar card में जो गलत date of birth है वही यहाँ पर शो हो रही है। सिक्योरिटी रीजन की वजह से सारी ही डिटेल पहले से ब्लर कर रखी, कुछ डिटेल यहाँ पर मैंने आपको पहचानने के लिए दिखा रखी है कि इसमें आप देखोगे यही आधार है। आज की डेट में जो Aadhar card है वो सही हो चुका है। तो यहाँ पर आप सभी को ऑनलाइन अपडेशन करने के लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ऑनलाइन अपडेट सर्विस का जो ऑप्शन दिया गया है इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर date of birth में चेंजेस करने के लिए पहला जो ऑप्शन है update Aadhaar online DOB change, ये पहले ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है और यहाँ पर प्रोसीड टू अपडेट आधार हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब इतना करते ही आप देखोगे कि हम यहाँ पर अपडेशन के लिए पोर्टल पे अंदर आ चुके हैं, लेकिन यहाँ पर date of birth update का जो ऑप्शन है आप देखोगे कि जीरो अपडेट लेफ्ट है। यहाँ पर पूरी तरीके से date of birth updation का जो काम है हम इसमें नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर इस तरीके की जो प्रॉब्लम अगर आपको दिख रही है, इस तरीके के जो मैसेज है आपको शो हो रहा है, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। इसका सॉल्यूशन आपको बताता हूँ कि अब आपको इसमें एक्शन क्या लेने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले तो यहाँ से तो आप कोई चेंजेस कर नहीं सकते हो, तो इसको ऐसे ही आपको छोड़ देना है। आगे मैं बताऊंगा कि कैसे इसको सही करेंगे। और यहाँ पर आप सभी को एक ईमेल लिखना है को। तो वो ईमेल क्या है वो बता देता हूँ। सबसे पहले तो help at the rate U I D I dot G O V dot in ये email ID यहाँ पर हमें टू के सेक्शन में फिल करना है। सब्जेक्ट में आप सभी को Aadhaar card date of birth limit cross problem updating Aadhaar card ये जो है आपको मेंशन कर देना है। ईमेल राइट करनी है। तो यहाँ पर आपको भयभीत नहीं होनी है कि हम क्या लिखेंगे, किस तरीके से सारी चीज़ें करनी है। इसके लिए मैंने पहले ही आपको स्टैंडर्ड फॉर्मेट बना करके दे दिया, जिसके थ्रू हमने अपने Aadhar card में जो date of birth है वो अपडेट कराई है। यहाँ पर मैं आप सभी को वो जो फॉर्मेट है ईमेल का दे रहा हूँ, एग्जैक्ट आपको ऐसे ही राइट नहीं करना है, आप कुछ भी चेंजेस कर सकते हो, लेकिन आपकी सहूलियत के लिए मैंने यहाँ पर बना करके दे दिया है, जिसमें कि ये जो ईमेल का टेम्पलेट है आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, जहां से आप कॉपी कर सकते हो। उसके बाद में आपको यहां पर जहां जहां ब्लैंक दिख रहे हैं वहां पर आपको अपनी जो इंफॉर्मेशन है वो फिल करनी है। आपको वो डेट मेंशन करनी है जो कि जिस डेट को आप यहाँ पर ईमेल सेंड कर रहे हो, पर अपना जो नेम है वो यहाँ पर फिल कर देना है, फिल कर दोगे। इसके बाद में परमानेंट रेजिडेंस एड्रेस के सेक्शन में आपको यहाँ पर अपना जो फुल एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पर आपको फिल कर देना है। इसके बाद में आप सभी को नीचे की तरफ आप देखोगे कि यहाँ पर चार तरीके के डॉक्यूमेंट यहाँ पर इसमें बोला गया है ये अटैच करने के लिए, तो वो डॉक्यूमेंट आपको कहाँ से मिलेंगे। तो यहाँ पर इन डॉक्यूमेंट्स में से पहला जो है आप सभी का Aadhar card ही है, वो Aadhar card आपको यहाँ पर अपलोड कर लेना है। इसी के साथ में आपको Aadhar card में date of birth को सही करने के लिए जो भी आप डॉक्यूमेंट दे रहे हैं तो यहाँ पर वो जो डॉक्यूमेंट है अपलोड करना है, जिसमें मोस्टली आप सभी को बर्थ सर्टिफिकेट ही देने की जरूरत होती है। अगर आपके पास नहीं है तो कई सारे अल्टरनेट ऑप्शन भी UIDAI ने दिए हैं और आप उनमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप date of birth limit cross की जो प्रॉब्लम है उसमें बर्थ सर्टिफिकेट ही दें। आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन अपलोड करना होगा, वो सेल्फ डिक्लेरेशन आपको कहाँ से मिलेगा उसके लिए भी बता दूं। तो ये जो डिक्लेरेशन है इसका जो फॉर्मेट है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर आप इसे ओपन करोगे तो पीडीएफ फाइल आप सभी के पास में ओपन हो जाएगी, जिसमें कि ये जो सेल्फ डिक्लेरेशन है इसमें बेसिकली आप सभी को घोषणा करनी है कि हम अपने Aadhar card में date of birth को अपडेट करना चाहते हैं, हम अपनी तरफ से गलत नहीं है। date of birth जब हमने Aadhar card को बनवाया था ऑपरेटर की वजह से या फिर किसी कारण की वजह से हमारी जो date of birth है वो गलत हो चुकी है, अब उसे सही किया जाए। तो इसमें आप सभी को अपना जो नेम है वो फिल कर देना है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर अपने पेरेंट का नाम यहाँ पर फिल कर देना है। इसके बाद में निवासी के सेक्शन में आपको जो भी अपना एड्रेस है वो एड्रेस यहाँ पर आपको फिल कर देना है। आधार संख्या यहाँ पर आप दर्ज कर लेंगे, 12 डिजिट का जो भी आधार नंबर होता है। सही जन्मतिथि आपसे पूछी जा रही है, तो आप अपने Aadhar card में जो भी जन्मतिथि आप रखना चाहते हो वो जन्मतिथि यहाँ पर फिल करनी है।
और यहाँ पर इस जगह पर आपको अपना जो आधार नंबर है वो आपको मेंशन कर देना है। वो गलत जन्मतिथि जो अभी वर्तमान में आपके Aadhar card पर है वो यहाँ पर बतानी है, और जिसकी जगह पर आप ये चाहते हो कि आपकी जो नई date of birth है वो आ जाए, तो यहाँ पर आप सभी को थर्ड कॉलम में आकर के स्थान पर सही जन्मतिथि के सेक्शन में यहाँ पर अपनी जो जन्मतिथि है वो फिल कर देनी है। टिक करने का ऑप्शन दिया गया है जिसमें कि आपको बताना है कि आप अपने Aadhar card में कितनी बार date of birth को अपडेट कर चुके हो। फर्स्ट टाइम आप अपडेट कर रहे हो, सेकंड टाइम अपडेट कर रहे हो या फिर इससे ज़्यादा कर चुके हो। देन यहाँ पर आपको अपने जो सिग्नेचर है वो यहाँ पर कर देने हैं। इसके बाद में आप सभी को इसे स्कैन कर लेना है, जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में आपको ईमेल में सेंड करना है। अब लास्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर एक डॉक्यूमेंट देने की जरूरत है, जो कि है Aadhar DOB updation enrolment slip. इसके लिए क्या करना है, एनरोलमेंट सेंटर पर जा करके वहां से आपको अपडेशन कराना है और अपडेशन कराने के बाद में सेम डे ही आपको ये जो ईमेल है ये आपको सेंड करनी है। तो अपडेशन आप सभी लोग अगर 15 साल से नीचे हो तो आपको कोई भी चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं होती। बाकी उससे ऊपर एज है तो आपको वहां पर अगर आप केवल date of birth अपडेट करा रहे हो तो फिफ्टी रुपीज़ और बायोमेट्रिक अपडेट करा रहे हो तो वहाँ पर आपको हंड्रेड रुपीज़ देने होते हैं, जिसमें कि आपकी जो फोटोग्राफ है वो भी अपडेट हो जाती है। वो जो स्लिप है वो भी यहाँ पर अटैच करने की ज़रूरत होगी और वो अटैच करने के बाद में आपको यहाँ पर जो भी स्लिप पर डिटेल्स दी गई हैं, जैसे कि जिस तारीख को आपने एनरोलमेंट कराया है, आपका आधार नंबर क्या है, वो सारी डिटेल भी आपको मेंशन कर देनी है। एनरोलमेंट स्लिप पर जो नंबर दिया गया है वो भी नंबर जिस फॉर्मेट में मैंने यहाँ पर मेंशन किया है उसी तरीके से आपको यहाँ पर मेंशन कर देनी है। ईमेल है आपको UIDAI की हेल्पलाइन पे सेंड कर देनी है और यहाँ पर सेंड करने के बाद में आप यहाँ पर देखोगे कि हमारा जो Aadhar card है 24 आवर्स के अंदर ही अपडेट हो चुका है। ये ज़रूरी नहीं है कि आपका भी आधार 24 आवर्स में ही अपडेट हो जाए, क्योंकि इसका जो मैक्सिमम टाइम है जिस तरीके से UIDAI बताता है तो तीन महीने तक का टाइम लग सकता है, लेकिन अब इतना रस नहीं रहता है। ये जो काम है इजीली आपका चार पाँच दिनों में या हफ्ते के अंदर ही हो जाता है। इसी तरीके से मैंने ये जो है Aadhar card है इसे अपडेट कराया है। तो बस इस वीडियो में आप सभी को यही वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन देनी थी। वीडियो आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करिएगा, अपने और भी फ्रेंड और फैमिली में शेयर करिएगा। इसी तरीके के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और ये जो वीडियो है उन लोगों को तक शेयर करिएगा जिनको भी Aadhar card में limit cross की जो प्रॉब्लम है वो फेस करनी पड़ती है। तो हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।